हेलो व्यूर्स इन दिस लेक्ट्चर वी आर गूंग तो लन अबाउट फॉंक्शन्स इन पी एचपी फॉंक्शन या सब रूटीन किसी भी प्रोग्रेमिंग लेंगवेज का एक सेल्फ कॉंटेंड ब्लॉक ओफ कोड होता है जो कोई भी specific task को perform करने के लिए बनाया जाता है programming languages के अंदर functions की दो किसमें होती है जिसमें built-in function होते हैं और user defined functions होते हैं built-in function से मुराद ऐसे functions जो के language की तरफ से provide किये जाते हैं जैसा कि हम पिछले program में array के नाम का और count के नाम का built-in function इसमाल कर चुके हैं जो के दूसी किसम के functions user defined functions कहलाते हैं जिनको program की जूरत के मताबक user खुछ से code करके बनाता है यहां पे हमें एक user defined function बनाने जा रहे हैं आईए इसको practice करके देखते हैं यहां पे मैं एक function बनाने जा रहा हूँ जो के हमें किसी भी दिखे हुए नंबर का square मालूम करके देगा तो function बनाने के लिए आप लोगो को function के नाम का keyword इसमाल करना पड़ेगा function आगे function का name फर्स करें इसका नाम हम रख लेते हैं sq यानि square मालूम करने के लिए function के नाम के साथ हमेशा parenthesis इसमाल होते है parenthesis के अंदर मैं एक variable देने जा रहा हूँ सो फर्स करें dollar sign and function के body start echo करो square of given number is dot dollar sign and multiply by dollar sign and so यह function बन चुका है आज़े इसको call करके देखते है यहां पर मैं एक और variable लेने जा रहा हूँ dollar sign x उसको हम let's suppose value दे देते हैं six यानि six का हम लोग ने square मालूम करना है तो इधर हम लोग function को call करेंगे function का नाम है sq parenthesis के अंदर हम लोग लिखेंगे dollar sign x control as to save तो आज़े इसके output देखते है तो यहां पर this square of given number is 36 यानि हमने number दिया था 6 तो उसने उसको square बना के 36 हमें output के तोर पे भाईया कर दिया है अगर हम लोग इस variable की value को तबदील कर देते हैं first करें मैं इसकी value कर देता हूँ 8 control as to save तो यहां पर 8 का square 64 आ चुका है so thanks for watching next video तक के लिए जाज़त दीजिए Allah अफिस so इस तरह की मजीद videos हासल करने के लिए मेरे चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लें ताके आपको बरवक्त videos महया हो सके